हमारा आज का टॉपिक है how to stabilize shaky footage. Stabilize और शेकी फुटेज की दो डिफरेंट चीज़ें हैं। सबसे पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूं। स्टेबलाइज से मतलब ये है मेरे पास कि अगर आपके पास कोई शॉट रिकॉर्ड करते हैं आप कैमरा में, तो उसकी अगर कोई उससे मूवमेंट है या फिर वो हैंड हेल्ड है तो उसमें थोड़े से जर्क हो सकते हैं, थोड़ी सी उसकी आप मूवमेंट देख सकते हैं कि कैमरा उसमें थोड़ा सा आपको शेकी सा लग रहा हो। तो इसको बेसिकली रिकॉर्ड करने का आपके पास जो तरीका होता है, अगर तो आपको कोई प्रॉपर मूवमेंट वाला शॉट चाहिए तो जैसे कि हम अपने शॉट टाइप्स में बात कर चुके हैं और स्पेसिफिकली हमने कॉम्प्लेक्स शॉट टाइप्स में बात की थी कि आपका कैमरा या तो माउंट हो या फिर आपके पास कोई प्रॉपर कोई रिगिंग सेटअप हो। और आजकल आपके पास बहुत ज़्यादा कॉमनली यूज़ हो रहे हैं गिम्बल। आपके पास मोबाइल गिम्बल भी मौजूद हैं, आपके पास D S L R gimbal भी मौजूद है और इसके अलावा बड़े कैमरास के लिए स्टेडी कैम यूज़ किया जाता था, प्रॉपर जो जैकेट होती थी और उसके बाद आपका मूवमेंट वाला शॉट उसमें से आप अपना रिकॉर्ड कर सकते थे। और उसके अलावा अगर तो आपके पास अपने ट्राइपॉड पे कैमरा माउंट है तो आपके लिए पैन और टिल्ट करना खासा आसान है और वो काफ़ी स्मूथ रहेगा क्योंकि आपके पास एक सपोर्ट उसकी वहाँ पर मौजूद है। अगर वही शॉट, वही पैन टिल्ट या फिर किसी और तरह की मूवमेंट आप हैंड हेल्ड कर रहे हो, मतलब कि आपके पास कोई माउंटिंग सपोर्ट नहीं है, आप अपने हाथ में कैमरा रख के यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि थोड़ा सा शेक, थोड़ा सा जर्क उसमें आ जाए। वैसे तो जितना स्मूथ आप उसको रिकॉर्ड करें उतना आपके लिए बेहतर है, लेकिन आप बहुत हद तक उसको आप पोस्ट प्रोडक्शन में भी, यानी कि अपने video editing software Adobe Premiere के अंदर भी उसको कंट्रोल कर सकते हैं। आपके सॉफ्टवेयर अडोबी प्रीमियर प्रो के अंदर आपके पास वार्प स्टेबलाइज़र के नाम से ये एक स्टेबलाइज़र मौजूद है। अगर आपकी शेकी फुटेज होगी, अगर उसमें थोड़ी सी इस तरह की मूवमेंट है, अननेचुरल सी है, शेकी है, आप उसको स्टेबलाइज़र यूज़ करके काफ़ी हद तक उसको बेहतर कर सकते हैं। अभी हम उसको एक्सप्लोर करेंगे, साथ साथ थोड़ी सी उस टेक्निक पे भी बात करेंगे वो करता क्या है। थोड़ा सा वो उसको स्केल अप करता है, थोड़ा सा वो उसकी मोशन को एडजस्ट करता है, तो आपका उसमें से शेक और जो जर्क होता है वो निकल जाते हैं। आइए देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपनी टाइमलाइन पे एक फुटेज इंपोर्ट कर ली है और ये बहुत हद तक एक शेकी फुटेज है। मैं आपको फुल स्क्रीन करके दिखाता हूँ ये। तो आप देख सकते हैं इसमें कैमरे की मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा शेकी भी है और कुछ एब्रप्ट कंफ्यूजिंग सी भी है।
अब हम इसको देखते हैं कि हम इसको पोस्ट में कितना बेहतर कर सकते हैं। ऑब्वियसली हमने इसको स्टेबलाइज़ करना है। हमारे पास जो इफ़ेक्ट यहाँ पर प्रीमियर में है वार्प स्टेबलाइज़र के नाम से। मैं इफ़ेक्ट में जाके अगर मुझे इफ़ेक्ट का नाम पता है, इवन कि मुझे सेकंड नेम भी पता है, तो मैं अगर वो भी लिखूँगा तो मेरे पास यहाँ पर अभी मैंने स्टेब ही लिखा था और मेरे पास यहाँ पर ये इफ़ेक्ट आ गया। और यहाँ पर मुझे ये शो हो रहा है कि ये वीडियो इफ़ेक्ट्स के अंदर डिस्टॉर्ट के फोल्डर के अंदर वार्प स्टेबलाइज़र आपके पास मौजूद है। डबल क्लिक कर सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर मेरे पास क्लिप सिलेक्ट है, या ड्रैग करके इसको लगा सकता हूँ। आप देख रहे हैं कि इस वक्त मुझे अगर ये कंफर्म करना हो ये इफ़ेक्ट लग गया है कि नहीं, तो मैं अपनी इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो में स्क्रॉल डाउन करूँगा और यहाँ पर ये वार्प स्टेबलाइज़र लग रहा है। तो बेसिकली क्या करता है, सबसे पहले ये इसको एनालाइज करता है। आप देख रहे हैं इस वक्त यहाँ पर ये इसको एनालाइज कर रहा है और आपको एक फिगर भी दे रहा है, परसेंटेज भी बता रहा है। अब ये स्टेबलाइज करेगा इसको एनालाइज यहाँ पर कंप्लीट करने के बाद। तो अभी जो भी इसकी बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स होती हैं उसके ऊपर इसने इसको रख के स्टेबलाइज कर दिया। हम इसको अब प्ले करके देखते हैं शुरू से ही। तो आप देख रहे हैं जो जर्क, जो मूवमेंट थी, जो बिल्कुल शेकीनेस थी, वो बिल्कुल निकल चुकी है और इसने उसकी जगह इसको स्केल अप करके थोड़ी सी एक मूवमेंट स्मूथ कर दी है। मतलब मूवमेंट इसमें इटसेल्फ मौजूद है, लेकिन उसने उसको काफ़ी हद तक स्मूथ कर दिया है और वो उसने इसलिए किया, वो उसको स्केल अप थोड़ा सा वो कर चुकी है। यही टेक्निक है, इसी वजह से वो उसको स्टेबलाइज कर सकते हैं। नहीं तो आपने देखा था कितनी ज़्यादा उसमें मूवमेंट थी, कितना ज़्यादा शेक था, और अभी जो हुआ है ये बिल्कुल बेहतरीन तरीके से मुझे लगता है स्मूथ हो चुका है। अगर मैं इसको स्टेबलाइज़र के इफ़ेक्ट को एक दफ़ा बंद करूँ तो आप यहाँ पर एक डिफरेंस देख सकते हैं कि आपका जो फुटेज था वो कितना ज़्यादा उसको स्केल अप करना पड़ा, इसके बगैर ये पॉसिबल नहीं था। कुछ और इसमें ऑप्शन ज़रूर मौजूद है नीचे, अगर मैं उनको भी थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लूँ तो आप देख सकते हैं कि आपके पास सबसे पहले तो ये आपसे पूछ रहा है कि आपका रिज़ल्ट आपको स्मूथ मोशन चाहिए, जो कि अभी आपने देखा था कि जहाँ पर मूवमेंट थी तो हल्की सी वो एक स्मूथ मोशन आपको दे रहा था। अगर आप चाहें तो नो मोशन भी रख सकते हैं। अब ये दोबारा से इसको एनालाइज करेगा और उसके बाद फिर स्टेबलाइज करेगा। अब इसने जो स्मूथ मोशन की थी वो नहीं है और आपका जो फुटेज है वो इस वक्त स्टैटिक रहेगा। आप देख रहे हैं इस वक्त मैंने ये फ़ाइल प्ले की हुई है और जो एक पहले मूवमेंट थी, मोशन थी, वो नहीं है। अब बिल्कुल आपका फ्रेम स्टैटिक है और इस तरह से आपका ये बगैर मूवमेंट के हो गया। हाँ, इसने इसको इतना ज़रूर मूवमेंट में ये ज़रूर किया है कि इसको थोड़ा सा स्केल अप कर लिया है, क्योंकि इसके अलावा ये इसको स्टेबलाइज कर भी नहीं सकता था। तो ये आपके ऊपर है, आपकी चॉइस के ऊपर है कि आप इसमें मोशन दें या ना दें। बाज़ दफ़ा मोशन अच्छी भी लगती है, बाज़ दफ़ा ज़रूरी भी हो जाता है क्योंकि वो उसको नो मोशन में उस तरह से बिल्कुल स्टैटिक सा कर देगा आपको, वो फ्रेम बिल्कुल आपको समझ में नहीं आएगा आपको जिस तरह जिसका जिस तरह से आपको चाहिए होगा। और उसके नीचे हमारे पास स्मूथनेस की ऑप्शन है कि कितना परसेंटेज आपको स्मूथ करना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये फिफ्टी परसेंट होता है, जो कि खासा इस वक्त इसके ऊपर सही रहता है। अच्छा, उसके बाद ये आपसे पूछ रहे हैं मेथड कि आपके पास क्या तरीका है इसको स्टेबलाइज करने का। तो आपके पास पोजीशन आ रहा है, पोजीशन स्केल रोटेशन आ रहा है, पर्सपेक्टिव आ रहा है और सब स्पेस वार्प आ रहा है। तो बेसिकली ये क्या करता है कि अगर हमने इसको यहाँ से पोजीशन सेलेक्ट कर दिया तो इस वक्त जो है ये इसकी सिर्फ पोजीशन को चेंज करते हुए स्टेबलाइज करेगा। आप देख रहे हैं इस वक्त कि आपको थोड़ा सा इस वक्त पर्सपेक्टिव डिफरेंट लगेगा, और क्योंकि इसने इसको स्केल नहीं किया, सिर्फ पोजीशन को ये कर रहा है इस वक्त, तो थोड़ा सा आपको इसमें एक डिफरेंस नज़र आ रहा है। और उसके बाद अगर मैं इसको तीनों ऑप्शन दे दूँ, पोजीशन, स्केल, रोटेशन, जो कि मुझे लगता है सबसे बेस्ट ऑप्शन हो सकती है इस वक्त इस केस में। तो इस वक्त तीनों चीज़ें इस वक्त हो रही हैं। और इसके अलावा आप देख सकते हैं पर्सपेक्टिव भी अगर, तो ये तो था पर्सपेक्टिव। और इसके बाद हमारे पास जो चौथा मेथड है सब स्पेस वार्प। तो बेसिकली ये आपको डिफरेंट एरियाज़ में जाके इस फ्रेम की जहाँ जहाँ पर उसको ज़रूरत होती है उस हिसाब से डिफरेंट एरियाज़ में जाके उसको थोड़ा सा बेंड करता है, थोड़ा सा रोटेट करता है। और इस तरह से आपके पास इसका रिज़ल्ट अगर हम देखें तो कुछ इस तरह से आएगा। तो ये जो मेथड्स हैं बेसिकली आपके लिए ये डिसाइड करना मुश्किल है कि आप किस मेथड के साथ जाएंगे। मेरा ख़्याल से ये बिल्कुल ऐसा ही है कि आपकी जो फुटेज जो उसमें शेक है उस पर डिपेंड करता है कि कितना उसमें डिफरेंट शेक है। कहीं पर स्केल की ज़रूरत है, कहीं पर पर्सपेक्टिव हिल रहा है, कहीं पर उसको स्पेसिफिक पॉइंट्स पे करना है जाके, तो वो टोटली डिपेंड करता है आपका मेथड कि किस तरीके से आप उसको करते हैं। नॉर्मली ये जो आप जब इफ़ेक्ट लगाते हैं तो ये सेटिंग्स इस तरह से आपके पास हुई होती हैं, आपके पास रिजल्ट में स्मूथ हो सकता है। और उसके बाद मेथड जो है सब स्पेस वार्प, जो कि सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ किया जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं सेटिंग्स पे ही आपको वो डिज़ायर आउटपुट आ जाए, आपको इनको चेंज करना पड़ सकता है। आपकी अपनी फुटेज की जो भी उसमें जितना शेक है, जितना उसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस है, तो उस हिसाब से ही आपको अपने इफ़ेक्ट लगा के आप इसको ट्राई कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स को देख सकते हैं, जो उस पर सूट करता है आप उस पर उसको यूज़ कर सकते हैं। नीचे सबसे लास्ट में मेरे पास यहाँ पर फ्रेमिंग, इसके बॉर्डर की ऑप्शन है कि इसकी जो फ्रेमिंग है वो इसको क्या कर रहा है। अगर तो खाली स्टेबलाइज ओनली करेगा तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त उसने इसको स्केल नहीं किया हुआ, सिर्फ स्टेबलाइज किया हुआ है। तो फुटेज जो है आपका बेसिकली उसने स्टेबलाइज कर दिया।
लेकिन यहाँ से आपके पास इस तरह से आपका फुटेज इस वक्त स्टेबलाइज है ये वाला, लेकिन जो इसके बॉर्डर्स हैं वो उसको स्केल अप नहीं किया इसने, क्योंकि हमने स्टेबलाइज ओनली सिलेक्ट किया था। सेकंड ऑप्शन स्टेबलाइज क्रॉप है और ऑब्वियसली आपको तो फुल स्क्रीन पे चाहिए होता है, तो आप इसको यही ऑप्शन यूज़ करेंगे जिसमें स्टेबलाइज क्रॉप और ऑटो स्केल है। क्रॉप वाली ऑप्शन है, इसमें देखते हैं इसने क्या किया है। तो आप देख रहे हैं इसने इसको यहाँ से इस वक्त क्रॉप कर दिया है और बीच वाला फुटेज जो है आपका इस वक्त टोटली स्टेबलाइज हो चुका है, स्मूथ हो चुकी है। ये ऑप्शन आपकी बाय डिफ़ॉल्ट भी होती है और सबसे ज़्यादा यूज़ भी यही मैं रिकमेंड करूँगा आपको। इसमें इसको क्रॉप भी कर सकता है, इसको स्केल भी कर सकता है और साथ साथ स्टेबलाइज तो कर ही रहा है। और इसी तरह से बॉर्डर में आपके पास फ्रेमिंग के लिए जो सबसे लास्ट है वो स्टेबलाइज सिंथेसाइज एजेस। तो बेसिकली इसमें क्या करता है, अगर ये ऑप्शन मैं सिलेक्ट करूँ कि तो जो जहाँ पर ब्लैक एरियाज़ बनते हैं, जहाँ पर जो एजेस बनते हैं, तो वो उनको ऑटो फिल करने की कोशिश करता है। आप देख सकते हैं इस वक्त, और ये थोड़ा सा ज़रा हैवी है फाइल इस वक्त, तो इसलिए आपको ये प्लेबैक में थोड़ा सा प्रॉब्लम दे सकता है। तो यहाँ पर ये जो एजेस थे ये साथ साथ इनको फिल भी कर रहा है, लेकिन इसमें भी बॉर्डर में आपके पास स्टेबलाइज, क्रॉप और ऑटो स्केल, यही बेस्ट इस वक्त बाय डिफ़ॉल्ट जो ऑप्शन होती है यही आपके पास बेस्ट ऑप्शन मौजूद होती है। एक टिप मैं आपको इस पर एट the end देता चलूँ कि अगर आपने बाय चांस इसकी स्पीड या फर्दर कोई और प्रॉपर्टीज़ को छेड़ा हुआ हो, मिसाल के तौर पे इस, इसकी स्पीड अगर आपने बढ़ाई हुई है और ये 200% इस वक्त हुई हुई है, तो इस पर जब आप स्टेबलाइज़र का इफ़ेक्ट लगाएंगे तो वो नहीं लगाएगा, क्योंकि वो कह रहा है कि warp stabilizer and speed can't be used on same clip. तो इसका तरीका ये होता है कि अगर आप अपने इस क्लिप पे राइट क्लिक करें, आपके पास एक ऑप्शन है नेस्ट की। तो बेसिकली ये क्या करता है, नेस्ट एक आपका वर्चुअल क्लिप बना देता है और आपको एक इस फॉर्म में, एक सीक्वेंस की फॉर्म में यहाँ पर ये दे देगा। अब जो भी उस क्लिप की प्रॉपर्टीज़ थी वो उस क्लिप के अंदर है। नेस्ट एक बिल्कुल फ्रेश वर्चुअल क्लिप बन चुका है। और अगर आपको फर्दर उसी क्लिप में जाके चेंज करना हो, आप इस नेस्ट पे डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास नेस्ट के सीक्वेंस के अंदर वो क्लिप एज it is खुल जाएगा। जो भी उसकी प्रॉपर्टीज़, जो इफेक्ट्स होंगे वो एज it is वैसे ही रहेंगे। इसको हम यहाँ से बंद कर सकते हैं और अब हम ये जो स्टेबलाइज़र है इसको नेस्ट के ऊपर लगाएंगे तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त उसने सेम क्लिप के ऊपर जिसके ऊपर हमने स्पीड चेंज की हुई थी उसको नेस्ट करने के बाद उस पर ये स्टेबलाइज़र लगा दिया। ये इसको एनालाइज करेगा और उसके बाद स्टेबलाइज कर रहा है इसको इस वक्त। तो इस क्लिप में आपने देखा कि उसको वो बिल्कुल स्मूथ उस तरह से स्टेबलाइज नहीं कर सका। शायद हम इसकी फर्दर सेटिंग्स को चेंज करें तो उसको हम बेहतर स्टेबलाइज कर सकते हैं। और ये इसलिए नहीं किया क्योंकि पहले इसका शेक जो था नॉर्मल स्पीड पे कुछ और था और अब जाके जब हमने इसकी स्पीड 200% की तो इसका शेक बदल चुका है, वो मज़ीद तेज़ हो चुका है। तो ये टोटली वेरी करता है कि किस शॉट पे ये इम्प्लीमेंट हो सकता है। बाज़ दफ़ा मैं आपको ऑनेस्टली बताऊँ कि आ, ये यूज़ नहीं भी आप कर पाते, मतलब वो उसको स्टेबलाइज़ कर ही नहीं पाता। तो आपने टोटली इस पर डिपेंड नहीं करना कि आपने अपनी फुटेज को शेकी यूज़ कर लिया, हैंडहेल्ड जिस तरह से मर्ज़ी आपने उसको रिकॉर्ड कर लिया, ये सोचते हुए कि आप इसको पोस्ट प्रोडक्शन में जाके अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में स्टेबलाइज़ कर लेंगे तो ठीक हो जाएगा। हो सकता है बहुत हद तक बहुत चीज़ें बेहतर हो जाती हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा बिल्कुल नहीं भी होती। अपनी प्रैक्टिस को जारी रखिए, आगे फर्दर लेक्चर्स में मज़ीद टेक्निक, मज़ीद थ्योरी और मज़ीद प्रैक्टिसेस पे बात करेंगे।